हेलो दोस्तों, मैं हूं निशा, स्वागत है आपका Qtricks 2.0 पर। यहाँ हम करते हैं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रैक्टिस। ये प्रश्न पूछे जाते हैं UKPSC, UKSSSC और डीएलएड जैसे सभी महत्वपूर्ण प्रतियोगी परीक्षाओं में। ये क्लास डेली सुबह छः बजे ली जाती है। तो चलिए बिना वक्त को ज़ाया किए शुरू करते हैं हम आज की क्लास को। आपका पहला प्रश्न है, उत्तराखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला। आपके ऑप्शंस हैं ए नैनीताल, बी देहरादून, सी उत्तरकाशी या डी चमोली। सही उत्तर देने के लिए कमेंट कीजिएगा और आपको समय मिलता है दस सेकंड का, तो जो कि शुरू होता है अब। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चमोली, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला जिला। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा भूकंप सर्वाधिक तीव्रता का था? आपके ऑप्शंस हैं ए कपटोट कपकोट उन्नीस सौ अट्ठावन, बी धारचूला 1980, सी चमोली 1999 या डी उत्तरकाशी उन्नीस सौ इक्यानवे। आपका समय शुरू होता है अब। दस सेकंड दिए जाते हैं आपको ताकि आप सही उत्तर को कर सके कमेंट। तो कीजिएगा सही उत्तर कमेंट। तो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी चमोली 1999, जो सबसे ज़्यादा तीव्रता का भूकंप था। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस भाग में पाताल तोड़ या स्रोत को पाए जाते हैं? ऑप्शंस है ए भाबर में, बी तराई में, सी शिवालिक पहाड़ियों में, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। आपका समय शुरू होता है अब। सही उत्तर है ऑप्शन बी तराई में। आपका अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा उत्तराखंड का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है? ऑप्शंस है A Badrinath, B Kamet, C Kedarnath या डी नंदा देवी। आपका समय शुरू होता है अब। सही उत्तर है ऑप्शन डी नंदा देवी, सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो कि उत्तराखंड में है। अगला प्रश्न है, किंगरी बिंगर किंगरी बिनगर नीति शैल शाल और धर्म क्या है? ऑप्शंस है ए पर्वत, बी झील, सी दर्रे या डी इनमें से कोई नहीं। आपका समय शुरू होता है।
सही उत्तर है ऑप्शन सी दर्रे। जो ये नाम मैंने बोले हैं किंगरी बिनगर, नीति, शैलशल, ये सभी दर्रे हैं। अगला प्रश्न है, राज्य में नहान पर्वत श्रृंखलाएं कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं ए हल्द्वानी के पास, बी टिहरी के पास, सी लैंसडाउन के पास या डी इनमें से कोई नहीं। आपका समय शुरू हो चुका है। सही उत्तर है ऑप्शन ए हल्द्वानी के पास। अगला प्रश्न है, राज्य में नहान पर्वत श्रृंखलाएं कहाँ स्थित है? अच्छा, ये प्रश्न दोबारा से रिपीट हो गया है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न है, राज्य में दारमा व व्यास घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? दारमा व व्यास घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा। आपके ऑप्शंस हैं ए ऊंटा, बी जतिया, सी सिनला या डी रामल। आपका समय शुरू होता है। सही उत्तर है ऑप्शन सी सिनला। अगला प्रश्न है, निम्न में से राज्य की सबसे ऊंची हिमाच्छादित पर्वत चोटी कौन सी है? छोटी लिखा है यहाँ, चोटी, पर्वत चोटी कौन सी है सबसे ऊंची हिमाच्छादित पर्वत चोटी? ऑप्शंस है A Nanda Devi, B Kamet, C Chagori या डी त्रिशूल। आपका समय शुरू हो चुका है। सही उत्तर है ऑप्शन ए नंदा देवी, जो सबसे ऊंची हिमाच्छादित पर्वत चोटी है। अगला प्रश्न है, राज्य में दून कहा जाता है, किसे कहा जाता है? ए नदी घाटियों को, बी संरचनात्मक घाटियों को, सॉरी संरचनात्मक घाटियों को, ऑप्शन सी अल्पाइन घास मैदान को या डी संकरी घाटियों को। आपका समय शुरू हो चुका है, जल्दी से कीजिए सही उत्तर को कमेंट। जुड़िए हमारी Qtricks 2.0 की प्रैक्टिस क्लास में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी संरचनात्मक घाटियों को दून कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा दर्रा बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है? चलिए आपके ऑप्शंस देखते हैं। ए श्रृंकंठ को, बी ट्रेल पास, सी सिनला या डी बाराहोती। आपका समय शुरू होता है।
बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ने वाले दर्रे का नाम। सही उत्तर है ऑप्शन बी ट्रेल पास। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए बस इतना ही है। जल्दी हम मिलेंगे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस के साथ उनकी प्रैक्टिस करने के लिए, लेकिन उसके लिए आपको करना ये है कि आपको जल्द से जल्द हमारे साथ इस क्लास के लाइव क्लास में जुड़ना है। जितने ज़्यादा स्टूडेंट्स होंगे पढ़ने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए, उतनी ही जल्दी हम इस क्लास को लाइव क्लास के रूप में शुरू करेंगे। और लाइव क्लास में शुरू होगी क्लास तो और भी ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ने में। तो ठीक है, तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए और जुड़े रहिए Qtricks 2.0 के साथ। Bye bye and take care.